दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं You Like Electronics. और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको Home Theater में Bass को कैसे बढ़ाएंगे वो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि नॉर्मली Home Theater board में क्या होता है, जब हमारा वॉल्यूम पूरा ऑफ होता है तो हमारा ये Bass वाला हमारा वॉल्यूम काम नहीं करता है। मतलब यहाँ से, क्योंकि यहाँ से हमारा पूरा कंट्रोल ऑफ रहता है, मतलब पूरा जीरो रहता है, तो ये हमारा काम नहीं करता है। जब हम इसको थोड़ा बढ़ाते हैं फिर ये हमारा काम करने लगता है Bass वाला। तो इसी से रिलेटेड बहुत सारे कमेंट ऐसा आ रहे थे कि हम कुछ ऐसा करें कि जो हमारा जो Bass का हो साउंड, Bass का जो हमारा पोटेंशियोमीटर है वो जितना मन उतना हम इसको Bass बढ़ाकर हम अपने सब वूफर में हम Bass ला सकते हैं और यहाँ से हम भी साउंड को कंट्रोल ज़्यादा कर सकते हैं। तो उनका कहने का मतलब ये था कि अगर हम जैसे कि नॉर्मली Home Theater में क्या होता है, जब हम यहाँ पे बढ़ाते हैं साउंड को, ठीक है, तो ये हमारा काम करता है। लेकिन जब इसको हम पूरा ऑफ कर देते हैं, मतलब पूरा जीरो पर लेकर चले जाते हैं, फिर हमारा ये काम नहीं करता है। लेकिन हम आपको इस तरीक़ा से इसमें कनेक्शन करके दिखाएंगे। लेकिन दोस्तों मैं आपको इस तरीक़ा से इसमें कनेक्शन करके दिखाऊंगा। उससे क्या होगा कि चाहे तो आप जितना मन हो सके उतना इसका Bass बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो, उतना ही इसका साउंड का भी बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो। अगर आपका ये वाला पूरा जीरो रहेगा, मतलब पूरा कम रहेगा, फिर भी आपका ये Bass वाला काम करेगा और ये जितना मन उसको बढ़ा घटा सकते हो, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दोस्तों मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी कमेंट आ रहे थे, इसीलिए मैंने सोचा कि ये वीडियो बना ही डालूँ। जिस, जिसने कमेंट किया था उसको अपना ये कनेक्शन समझ में आ जाएगा। हालांकि इसको ज़्यादा लोगों की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे Bass कंट्रोल स्पीकर के साथ मैचिंग होने के लिए ऐसा इसमें कनेक्शन किया हुआ रहता है कि जैसा हम इसको बढ़ाएंगे वैसा ही हमारा ये काम करेगा। लेकिन फिर भी क्या होता है कि अगर हम ओल्ड सॉन्ग सुनते हैं तो अगर छो-, कम साउंड रहता है तो हमारा ये फुल वॉल्यूम पे भी हमारा Bass नहीं बनता है। उससे क्या होगा कि आप जितना मन हो सके उतना इसका Bass बढ़ा सकते हो। तो उसके लिए सिंपली इसमें आपको दोस्तों कुछ नहीं करना है। यहाँ पे एक बहुत ही छोटा सा ट्रिक है, मैंने आपको कई बार बताया है कि इस पैंतालीस अंठावन आईसी में मैं आपको एक बार दिखा दूँ तो यहाँ पे यहाँ पे पैंतालीस अंठावन आईसी लगे हुए हैं और यहाँ पे इसका आईसी लगा हुआ है जो कि यहाँ से Bass को फिल्टर करके इस आईसी को देता है, फिर हमारा यहाँ से सब वूफर को देता है जिससे हमारा Bass बनता है, ठीक है।
तो यहाँ पे दो रेजिस्टेंस लगाए हुए होते हैं, यहाँ पे मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे ये दोनों रेजिस्टेंस जो लगे हुए हैं, ये वाला, ठीक है, तो ये दोनों रेजिस्टेंस को हमें एक दोनों को निकाल लेना है एक साइड से, ये वाला प्रिंट और ये वाला प्रिंट, ये दोनों हमारा लेफ्ट राइट होता है जो कि यहाँ पे हमारा एक साथ जोड़कर इस पैंतालीस अठावन को देता है। लेकिन चाहे तो आप इसको प्रिंट कट करके यहाँ से इसका कनेक्शन हटा भी सकते हो, चाहे तो आप ये वाला दोनों पिन यहाँ से डायरेक्टली निकाल सकते हो, ठीक है। तो आपको जैसा आसानी लगे वैसा करें। मैं यहाँ पे इस दोनों पिन को निकाल लूँगा ऊपर की ओर, चाहे तो आप यहाँ से प्रिंट को भी कट कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हो, मैंने यहाँ पे दोनों रेजिस्टेंस का इस प्रिंट से मैंने इसको निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है कि दो वायर लेना है और इसमें और इसमें दोनों में सोल्डिंग करके वायर को निकाल लेना है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे ये दोनों वायर उस रेजिस्टेंस को यहाँ से निकाल कर डायरेक्टली जो मैंने आपको दिखाया था, दोनों पिन में मैंने यहाँ पे वायर को निकाल लिया है। तो ये हमारा लेफ्ट राइट हो, हो गया है। तो इसका कनेक्शन हम क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारा पोटेंशियोमीटर है यहाँ पे, आप जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हो, ये जो पोटेंशियोमीटर है उसके साइड वाला में हमें कनेक्शन करना है, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है साइड वाला में, ये दोनों, ये वाला उसमें करना है। लेकिन क्या है दोस्तों कि Home Theater में ज़्यादातर ऐसा भी वॉल्यूम यूज किया जाता है, तो उसमें कनेक्शन क्या करना है कि ये जो दो पिन है, फर्स्ट वाला ये वाला जिसको मैं मोड़ रहा हूँ, ये वाला और ये वाला, ये दोनों पिन में हमें जोड़ देना है। कोई ए, अगर उल्टा भी हो जाएगा तो कोई फ़र्क नहीं है, आप एक दूसरे किसी में भी इसको जोड़ सकते हो, ठीक है। उल्टा सीधा इसमें कोई मायने नहीं रखता, आप दोनों में जोड़ सकते हो, ठीक है। इसी दोनों पिन में, क्योंकि ऐसा वाला वॉल्यूम जो है कुछ इस तरीका के बोर्ड पे लगाए जाते हैं, यहाँ पे इस तरीका से बोर्ड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीका से बोर्ड को रखेंगे, ये कुछ पुराना बोर्ड है दोस्तों, तो यहाँ पे जो दो नीचे पिन दिख रहा है आपको सबसे नीचे, उसमें कर देना है आपको, ऐसे या ऐसे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उल्टा या सीधा, ठीक है। तो मैंने इस वॉल्यूम का भी कनेक्शन दिखा दिया है ताकि आपको आसानी हो कनेक्शन करने में, ठीक है। और तो चलिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि दोनों साइड वाला में कनेक्शन इसका करना है, तो इसका दोनों हम साइड में कनेक्शन कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने साइड में इसका कनेक्शन कर लिया है। तो चलिए अब हमको चेक करके दिखाते हैं कि अब ये हमारा किस तरीका से काम कर रहा है। तो यहाँ पे मैंने सॉन्ग प्ले कर दिया है, तो आपको यहाँ पे सॉन्ग का साउंड इसमें आ रहा है, लेकिन इसमें आपको कोई Bass का इसमें इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पे इसका मेन यहाँ पे है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिएगा कि जब मैंने वॉल्यूम को ऑफ कर दिया है, पूरा जीरो कर दिया है, फिर भी हमारा Bass आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे तो आप यहाँ से ये हमारा जितना भी Bass आप लेना चाहते हो ले सकते हो, देख सकते हो।
यहाँ पे जितना चाहे आप उतना Bass ले सकते हो। पहले क्या होता था कि जब हम वॉल्यूम को ऑन करते थे, खोलते थे, तभी हमारा ये काम करता था। अगर वॉल्यूम पूरा ऑफ रहता था फिर हमारा ये काम नहीं करता, लेकिन हमारा अभी वॉल्यूम पूरा ऑफ है फिर भी हमारा ये Bass वाला काम करेगा, ठीक है। तो इस तरीक़ा से कनेक्शन करने से क्या होगा दोस्तों कि आपको जितना मन हो सके उतना Bass बढ़ा सकते हो। मान लीजिए हम कोई ओल्ड सॉन्ग बजा रहे हैं, इसमें ऐसा इतना छोटा सा, और हमको फुल फुल Bass के साथ हमें बजाना है, तो इस तरीक़ा से आप जितना मन हो सके उतना घटा बढ़ा सकते हो Bass को, ठीक है दोस्तों। और यहाँ से भी आवाज़ को घटा बढ़ा सकते हो। यहाँ ये वॉल्यूम ऑन है या ऑफ है इससे कोई मतलब नहीं। अब इसका जो वॉल्यूम है दोस्तों अलग ही हो चुका है, तो आपको जितना मन हो सके उतना Bass इसके साथ ले सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों मैं ऐसा करता हूँ कि ये कनेक्शन जिस भाई ने कमेंट किया था कि मुझे ऐसा कनेक्शन दिखाइए, तो मैं ऐसा करता हूँ दोस्तों कि आप लोगों को ऐसा कनेक्शन आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी आपको कोई कनेक्शन करने में कुछ परेशानी हो रही तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।